Hello friends, my name is Rauthar, Rauthar Jealous is my name. एक और नई STATE उत्तराखंड, जी हाँ, ये भी एक ओपन STATE है और इसमें भी आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं 27 जुलाई से 31 जुलाई के बीच में। सारी प्रोसेस को हम समझेंगे, कॉलेजेस कितने हैं, क्या Cut-off जाता है, सारी चीजों को डिटेल में। चलिए शुरू करते हैं। सो, उत्तराखंड में अगर आप MBBS BDS का प्लान कर रहे हो तो आप इसमें रजिस्ट्रेशन पहले आपको करना है। काउंसलिंग की जो हम बात करें उसकी भी हम आपको अपडेट देंगे, लेकिन वो होती है ऑल इंडिया काउंसलिंग के बाद, राइट। अब अगर रजिस्ट्रेशन की बात करें, अगर आप रजिस्ट्रेशन ही नहीं करोगे तो काउंसलिंग में अपीयर नहीं हो पाओगे, जाहिर सी बात है। तो रजिस्ट्रेशन चालू हो चुकी है। अगर आप इस बार पर्टिकुलर देख रहे हैं तो इस वेबसाइट पर आपको ऑफिशियल जाना है, यहां पर ही रजिस्ट्रेशन करना है। ये ऑफिशियल वेबसाइट है। 27 जुलाई से 31 जुलाई के बीच में कहीं ना कहीं इस साल की 2023 की डेट आई है, यहां पर आपको रजिस्ट्रेशन करना है पर्टिकुलर। अगर हम बात करें राइट कि यहां पर कौन से पर्टिकुलर कॉलेजेस है, प्राइवेट कॉलेजेस, देखिए ज्यादा कॉलेजेस के ऑप्शंस आपको मिलते नहीं है, गिने चुने यहां पर कॉलेजेस हैं, right. So government private colleges को मिला के भी 10 से कम कॉलेजेस यहां पर हैं, राइट। अब आप ओपन STATE जरूर है लेकिन कॉलेजेस ज्यादा नहीं है। और अगर हम फीस की बात करें 13 से 18 लाख यहां पर फीस है। काउंसलिंग की ऑफिशियल वेबसाइट ये है और 400 जिससे 400 करीब नंबर है वो भी यहां पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। देखिए यहां पर एक बॉन्ड होता है, सर्विस बॉन्ड, इसको हम समझते हैं। सर्विस बॉन्ड में क्या है कि पर्टिकुलर जो आपका बॉन्ड है किसमें, उत्तराखंड में, अगर आप बॉन्ड को एक्सेप्ट कर रहे हो तो आपकी फीस गवर्नमेंट कॉलेजेस में कितनी रहेगी, 50,000 रहेगी। अगर आप बॉन्ड को एक्सेप्ट नहीं कर रहे, दोनों ऑप्शन देता है ये। एक आपने बहुत सारी STATE में देखा होगा कि भाई क्या करते हैं, जब आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट हो गई, मतलब MBBS कंप्लीट हो गया, उसके बाद चूज करना होता है। लेकिन यहां पर अगर आप पर्टिकुलर राइट नहीं चूज करते तो उसकी आपकी फीस क्या होगी, उसकी फीस होगी 1,45,000, मतलब 1.5 लाख। बॉन्ड के साथ एक्सेप्ट करते हो तो 50,000, बॉन्ड के विदाउट एक्सेप्ट करते हो तो आपको करीब करीब 1.5 लाख जा रहेगा। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की हम बात करें तो देखो यहां पर आपको यह समझना होगा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। टेंथ प्लस ट्वेल्थ और डोमिसाइल होना चाहिए। इसमें तीन एलिजिबिलिटी है एक तरीके से अगर हम देखें, या तो आपके पास डोमिसाइल हो, राइट, डोमिसाइल मांगा गया है और आपने टेंथ ट्वेल्थ किया हो। पहली कंडीशन क्या है कि डोमिसाइल एंड, और से मतलब या नहीं, एंड डोमिसाइल हो और आपने टेंथ ट्वेल्थ किया हो। अगर ये बोलते हैं कि ठीक है भाई साहब, अगर आपके पास डोमिसाइल नहीं है, टेंथ ट्वेल्थ आपने किया है उत्तराखंड से, मान लीजिए मैंने टेंथ किया है और ट्वेल्थ भी किया है लेकिन मेरे पास डोमिसाइल नहीं है, तो आप एलिजिबल तो होगे लेकिन किसी भी तरह का रिजर्वेशन क्राइटेरिया नहीं मिलेगा। क्या नहीं मिलेगा आपको? किसी भी तरह का रिजर्वेशन क्राइटेरिया, किसी भी बेनिफिट नहीं मिलेगा रिजर्वेशन का।
तीसरा यह है कि डोमिसाइल है आपके पास और टेंथ ट्वेल्थ ना भी किया हो, राइट। सो ये तीन क्राइटेरिया है। पहले तो ये कि जिसमें डोमिसाइल और टेंथ ट्वेल्थ है वो तो एलिजिबल ही है, और जिसके पास डोमिसाइल नहीं है, टेंथ ट्वेल्थ है, वो एलिजिबल है लेकिन उसको किसी भी तरह का बेनिफिट नहीं मिलेगा रिजर्वेशन में, राइट। और थर्ड हमने सिंपल बता दिया। MBBS सीट की बात करें तो कॉलेजेस कितने हैं, टोटल 9 है, और यहां पर टोटल इसकी अगर हम फीस की बात करें तो 1200 करीब करीब यहां पर सीट है। मैंने पहले भी बोला था कि राइट टोटल 10 से कम है, सो अगेन 9 कॉलेजेस हैं, गवर्नमेंट कॉलेजेस 4 हैं, प्राइवेट 3 कॉलेजेस हैं, राइट। सो प्राइवेट कॉलेजेस में 450 सीट है और गवर्नमेंट में 575 सीट है। BDS का भी यही आलम है, अगर आप देखेंगे 4 कॉलेजेस है, एक गवर्नमेंट 3 प्राइवेट, राइट। सो गवर्नमेंट की 63 सीटें हैं और प्राइवेट की 450 सीटें। प्रोसेस की हम बात करें, 4 प्रोसेस यहां पर भी होती है, रजिस्ट्रेशन, फिर मेरिट लिस्ट आती है, तो फिर होता है Choice Filling, राइट, जो कि बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, उसी के आधार पर आपको कॉलेजेस मिल रहे होते हैं। फिर होता है Choice Filling के बाद क्या, रजिस्ट्रेशन हो गया, Choice Filling हो गया, अलॉटमेंट हो गया, राइट, जिसमें आपको पता चलता है अलॉटमेंट मतलब रिजल्ट कि कौन सा कॉलेजेस मिला है, फिर फाइनली रिपोर्टिंग करना पड़ता है। सो ये एक प्रोसेस हम उत्तराखंड की समझते हैं। हमने पहले भी आपको बताया था उत्तराखंड में अगर आप गवर्नमेंट कॉलेजेस भी ले रहे हो तो फीस दो तरीके की है, एक 50,000 उनके लिए जो बॉन्ड एक्सेप्ट कर रहे हैं, और जो बॉन्ड एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं उनके लिए कितनी होगी, 1.5 लाख रुपए फीस होगी, राइट। और प्राइवेट कॉलेजेस की बात करें तो इसमें प्राइवेट कॉलेजेस की बात अगर हम करते हैं तो एक हो गई state seat, right, state quota जो उत्तराखंड के बच्चों के लिए, एक हो गया ऑल इंडिया कोटा, मतलब कहीं से भी बाहर से भी आप आ जाओ। ऑल इंडिया कोटे की फीस कितनी होगी, 13 से 18, और स्टेट की होगी 9 से 13, राइट। सो ये फीस स्ट्रक्चर होगा। अगर आप स्टेट कोटे से ले रहे हो तो ये, अगर आप बाहर से आके ले रहे हो तो पर्टिकुलर ये आपकी फीस स्ट्रक्चर होगी, यहां पर दिया गया। अब अगर कोई भी किसी तरह का डाउट्स आ रहा है काउंसलिंग को लेकर, आप चाहते हो यहां पर कोई आपको गाइड करे वन टू वन यहां पर सारी चीजें दे, तो आप इस नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हो। हालांकि ये पेड काउंसलिंग होगी, राइट, तो आप तभी इस नंबर पर व्हाट्सएप करें जब आप पेड काउंसलिंग में इंटरेस्ट है, जिसमें आपको एक काउंसलर डेडिकेटेड मिल जाएगा, वो बताएगा, सिखाएगा, सारी चीजें आपको पर्टिकुलर बताएगा भी कि कैसे Choice Filling करना है, कौन सा कॉलेज मिल पाएगा, नहीं मिलेगा। Choice Filling से रिलेटेड, काउंसलिंग से रिलेटेड जो भी डाउट होगा वो आप पर्टिकुलर उससे पूछ सकते हैं। कौन सा कॉलेज मिलेगा, कौन सा कॉलेज भरना है, नहीं भरना है, और ये इसके लिए आप क्या करोगे, प्रेडिक्टर का इस्तेमाल करोगे। सो, अभी सबसे पहले हम ये देख लेते हैं, प्रेडिक्टर से पहले ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है। यहां पर रजिस्ट्रेशन का शेड्यूल जैसे कि आप देख पा रहे हो 27 तारीख से 31 तारीख के बीच में दिया गया है। Choice Filling कैंडिडेट ये भी दिया गया है कि आप फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग कर सकते हैं, right, Choice Filling by the candidate of first round, ये क्लियर, डाटा प्रोसेसिंग और ये तमाम चीजें। Last date of joining allotment colleges 8 अगस्त को, तो 3 अगस्त को कॉलेजेस पता चल जाएगा आपको कौन सा मिला और 8 अगस्त तक आपको ज्वाइन करना है। सो अगेन इस काउंसलिंग में आप वो सारी चीजें कर सकते हैं।
मेक श्योर ऑफिशियल वेबसाइट पर आप सारी चीजें पढ़ लीजिएगा, कोई कंफ्यूजन हो वो मैंने बताई दिया। देखना चाहते हो कौन सा कॉलेज मिलेगा नहीं मिलेगा, अगेन नीचे डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, आप यहां पर भी जा सकते हैं। जैसे ही आप यहां पर जाएंगे सारे मतलब यहां पर ओपन हो जाएंगे मेडिकल इंजीनियरिंग। सो अगर मुझे प्रेडिक्टर देखना है, मतलब मुझे देखना है कि उत्तराखंड में मुझे कॉलेजेस मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो ये सारे स्टेट के प्रेडिक्टर हैं, राइट। यहां पर गया मैं उत्तराखंड, उत्तराखंड में जाने के बाद जैसे मैं यहाँ उत्तराखंड में जाता हूं, यहां देखिए मैंने अपनी रैंक डाली एक्स वाई जेड जो भी मेरी रैंक है, और यहां पर मैं कैटेगरी डालूंगा, जनरल का हूं या जो भी आप है, यहां पर आप प्रेडिक्ट कर देंगे तो कॉलेजेस के ऑप्शंस आ जाएंगे कि आपको दून मेडिकल कॉलेज ये मिल रहा है, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज हल्द्वानी मिल रहा है। इस तरीके से भी आप देख सकते हैं। और यही Choice Filling में आपको इसकी क्लोजिंग रैंक भी पता चलेगी, कौन सा कॉलेज पहले रखना है नहीं रखना है, ये भी आपको यहां पर पता चल जाएगा। सो अगेन ये नीचे डिस्क्रिप्शन पर लिंक दी गई, वहां से जाके आप ले सकते हैं। चलिए ये तो सारी चीजें हो गई। अब हम बात करते हैं यहां पर नेक्स्ट प्रोसेस की, राइट। काउंसलिंग फीस कितनी होगी, तो राउंड फर्स्ट और राउंड टू के लिए कितनी, करीब करीब तीन हजार फीस है, और मॉप अप के लिए दो हजार इसकी फीस है। अगर हम बात करें पंद्रह परसेंट सीटें, जैसे मान लीजिए एम्स ऋषिकेश है यहाँ, अगर एम्स ऋषिकेश है तो वो किस में जा रहा है, एमसीसी की काउंसलिंग में जाएगा, उसकी हंड्रेड परसेंट सीटें, क्योंकि एम्स की और ड्रीम्ड की किस में जाती है, ऑल इंडिया काउंसलिंग में जाती है, तो एमसीसी में जा रहा होगा। पंद्रह परसेंट इस स्टेट के जितने भी चार कॉलेजेस है, चारों की पंद्रह परसेंट सीट प्लस एक एम्स है, उसकी हंड्रेड परसेंट सीट एम्स में जाएगा। पिचासी परसेंट सीट स्टेट में आएंगी और करीब करीब हंड्रेड परसेंट प्राइवेट की सीट स्टेट में आएगी। डॉक्यूमेंट ये आपको चाहिए होंगे जो बेसिक है, राइट, आपको कहीं ना कहीं इसमें अपीयर होने के लिए। गवर्नमेंट कॉलेजेस की अगर हम बात करते हैं तो अगेन ये पुराना Cut-off है दो हज़ार बाईस का, आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं, राइट। ओपन कैटेगरी में करीब करीब जाता है बत्तीस हजार तीन सौ, ईडब्ल्यूएस में करीब करीब कई बार आगे पीछे होता है तो पचास हजार एक डिसेंट मान सकते हो, ओबीसी के छियालीस हजार, राइट, एससी का दो लाख और एसटी का भी वहीं पर सेम, कोई बेनिफिट नहीं मिलता है यहां पर एससी और एसटी में। अगर हम बात करें प्राइवेट कॉलेजेस की तो पिछली बार का आप अंदाजा लगा सकते हो कितना यहां पर गया हुआ था, राइट। इस बार क्योंकि नंबर्स इस रैंक पर बहुत ज्यादा आए हुए हैं इसलिए मैंने इसको कनेक्ट मतलब कहीं ना कहीं काट दिया है। चलिए रैंक की बात करें, ओपन में छह लाख चालीस हजार पे गया था, ओबीसी में करीब करीब नौ लाख तक भी गया था, एससी में दस लाख, एसटी में पांच लाख पे क्लोज हो गया था, मैनेजमेंट कोटा में आठ लाख तक भी गया था ये, राइट। सो यहां पर क्लियर है कि आपको अगर मैनेजमेंट कोटे में चाहिए सो आठ लाख तक में भी आपको कॉलेजेस मिल जाएगा। मेक श्योर यहां पर अभी सारी चीजें क्लियर हो गई हैं। अब हम अगर गवर्नमेंट देख रहे हैं, प्राइवेट देख रहे हैं, जो भी आप देख रहे हो यहां पर आप चूज कर सकते हो। सो अगेन राइट। इससे रिलेटेड कोई भी डाउट है, कोई कंफर्मेशन, वो आप पूछ सकते हो। स्कॉलरशिप इस STATE में है क्या? हाँ है, यहीं के बच्चों के लिए, राइट। वो ओबीसी स्कॉलरशिप है, लेकिन उसकी कंडीशन क्या है, डेढ़ लाख से कम का एनुअल इनकम होना चाहिए तो आप एलिजिबल हो। एससी एसटी वालों के लिए भी यहां पर है और उनकी ढाई लाख से कम की एनुअल इनकम होना चाहिए तो आप एलिजिबल हो। क्लियर स्कॉलरशिप के लिए। अगर हम नेक्स्ट बात करें कौन कौन से गवर्नमेंट कॉलेजेस है, तो AIIMS Rishikesh, right, government medical college Haldwani, यहां पर वीर चंद्र सिंह, राइट। और अगर हम बात करें यहां पर medical science and research society पूरा इसका नाम है, गवर्नमेंट डून बिजनेस और बिजनेस स्कूल बोल रहा हूं, यहां पर एक डून बिजनेस स्कूल भी है, I am so sorry, government Doon medical college Dehradun में है, राइट। सो ये पांच कॉलेजेस आपके पास है, एम्स को मिला के बेसिक चार है। प्राइवेट कॉलेजेस की बात करें, Shri Guru Ram Rai institute of medical science, right, इसको देख सकते हो, Himalayan institute of medical science, और इसके बाद आप देख सकते हो गौतम बुद्ध, राइट। ये तीन कॉलेजेस हैं, 150 150 इसमें पर्टिकुलर सीट है। अब इसके बाद अगर कोई डाउट आ रहा है, वन टू वन मेंटरशिप चाह रहे हैं, वो मैंने आपको नंबर दिया था, उस पर व्हाट्सएप कर सकते हैं, पेड मेंटरशिप आप ले सकते हैं, जो कि पूरी काउंसलिंग तक इसी STATE की या कोई और STATE की भी आप देख रहे हो, सारी STATE की आपको गाइडेंस करेगा, एक ही काउंसलर जो आपको मिल जाएगा, सारा STATE बता देगा। और इसके अलावा कोई और जिस पर आप वीडियो चाहते हो तो नीचे कमेंट करो। NEET Studentkhabri, NEET Student Khabri एक टेलीग्राम चैनल है, जाओ जाके इसको जल्दी से ज्वाइन करो। कुछ और पूछना है, बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए। Thank you very much, thanks a lot.